ओमशान्थिन हम सभी इस संचार में पद्मा पदम भाग्यवान हैं भाग्यविधाता ने स्वेम हमारा भाग्य बनाया है और वो हमारे पिता है एक पिता अपने बच्चों का भाग कैसा लिखेगा सोचलें स्वयम भाग्य विधाता हमारा हो गया उसने भाग्य बनाने की विधी भी हमें बता दी याद करें इस जीवन में बाबा से हमें क्या क्या मिला हो अगर हम उन प्रातियों को याद करें उन सुन्दर घटनाओं को याद करें उन सुन्दर अनुभूतियों को याद करें, जो बाबा की साथ हुई हैं, जो इसी स्वर्य पत्थ पर कदम रखने से प्राप्थ हुई हैं, तो मन रभू पेल में मगन हो जाएगा, सच मुच, दिव्य बुद्धी प्रदान की है बाबा ने हमें। सबसे बड़ी बात तो यह हुई कि वो हमारा साथ ही बन गया है, जीवन साथी, जीवन की यात्रा पर हमारी साथ चलने वाला साथी, सबसे बड़ी प्राप्ति, भगवान ही हमारा हो गया, उससे बहुत सुख दिया, जनम जनम के कस ठर लिये। जो कुछ हमने चाहा था भगती में, उस सब उसने दे दिया है, हम तो बूल गे हमने क्या चाहा था, उसे सब पता था, उसने सब कुछ दे दिया हमारा तीसरा नेत्र खोला, सोचें, सत्यान के लिए हम तरस्ते थे, भटकते थे, खोज्ते थे, सत्य स्वयम चल कर हमारे द्वार पर आगया, कुछ भी जानना सेश नहीं रह, सारी गुप्थियां खोल कर रख दी, स्वयम वो पढ़ाने आगया, परमसिक्षक बनकर, और परम सद्गुरु बनकर, हमारा हाथ पकड़कर, हमारी जीवन नया का क्यवया बनकर, हमारी जीवन नया को खेने लगा, सरलत लादी जीवन में, हम ये सीख ले, कि उसकी हाथो नया सौपकर हमने श्चिंत हो जाएं, अपने बोज सारे उसको देखर हलका हो जाएं, याद करें, बावा ने दरश्टी देकर क्या-क्या अनुभव कराएं, याद करें, उसने क्या-क्या वरगान दे दिये, उसने क्या-क्या शक्तियां मुझे दे दी हैं, किसकी समय पर हम उसकी मदद के पात्र बन गएं, सच मच, जो कुछ उसने हमारे लिए किया, चारो युगों में भी सबने जो कुछ हमारे लिए किया हो, वो मिला भी दें तो भी कम रहेगा, हजारो गुना ज़ादा, लाखो, करोडो गुना ज़ादा, उसने हमारे लिए कर दिया, हमें अपनी संपोल्टा की रहा दिखा दी, हमारे दिव्य सुरूप का दिगदर्शन करा दिया, कितनी सम्मोखा गए, लो ले लो जो चाहे मुझे से लेना, और इतना ही नहीं दे दिया है, तो अपने इंसंदर अनुभ़़ों को याद करके, प्रबू प्रेम में मगन रहने का अनुभ़व करे, आज सारा दिन हम याद करते रहेंगे, बाबा ने मुझे क्या क्या डिया है, personally भी हरेक को बहुत कुछ दे दिया है राजी हो गया है भगवान हम पर बार बार याद करेंगे और राजी होकर कह रहा है बच्चे जो चाहे ले लो मैं भी तुम्हारा और मेरा सब कुछ भी तुम्हारा हम लेते चलें और जैसे बावा दूसरों के संपून स्वरूप को ही देखता है उसे च्याल रहता है परत्मान स्वरूप इंका चाहे जैसा भी हो अब वो दिन जल दिया जाएगा जब ही अपने मौल स्वरूप को प्राप्त कर लेंगे हम भी एक दूसरों को देखते हुए आज उनकी संपून स्थिती में देखेंगे सब को कि आज ये पुर्शार्थी हैं कल ये संपून बन जाएंगे और हम सब आत्माएं धर चलेंगे तो आज अपने प्राप्तियों को याद करते हुए अपने और दूसरों के संपून स्वरूप का एक वीजन गुद्धी में रखते हुए अभ्यास करेंगे हम सब बाबा के साथ उड़कर घर जा रहे हैं और पहुँच गए उस चैन और विश्राम की दुनिया में जो हमारा अपना घर है जा बहुत सुख है कुछ देर मा बैठकर इस सुख की शंती की अनुभूती करेंगे ओम शंती